कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बिहार में भी लॉकडाउन लगाने के बड़े संकेत दिए जाने लगे हैं। नमस्कार, मेरा नाम दीपक है और आप सभी देखना शुरू कर चुके हैं Itt news. आइए खबरों को विस्तार से देखने से पहले हेडलाइंस पर नजर डाल लेते हैं। अखिलेश और राहुल ने मिलकर के बनाई उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकिदर्द। देखिए क्या है बड़ी और महत्वपूर्ण खबर। साथ ही साथ बिहार में नगर पंचायतों के चुनाव के लिए आज मत डाले गए, कल आ सकता है फैसला। इसको लेकर के बड़ी जानकारी सामने आ रही है। और साथ ही साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत करेंगे। चिराग पासवान ने गृह मंत्री अमित शाह से मिले और इसके साथ साथ बिहार की बिगड़ती हालात और व्यवस्थाओं के ऊपर उन्होंने अपना रिपोर्ट सबमिट किया। साथ ही साथ अगर आपने टैक्स पे नहीं किया है तो आपको टैक्स पे करने का आखिरी तिथि इकतीस तारीख तक का है, जल्दी करें अन्यथा परेशानी बढ़ सकती है। साथ ही साथ बात करेंगे लालू प्रसाद यादव को लेकर के क्या है बड़ी और महत्वपूर्ण खबर, इसको लेकर के आ रही बड़ी खबर विस्तार से करेंगे चर्चा, बने रहिए आप हमारे साथ। भारतीय जनता पार्टी ने बिहार में एक नया रण तैयार कर दिया है, जिसके साथ ही बिहार समेत देश के तमाम कोनों में अब भारतीय जनता पार्टी की मजबूती और बढ़ने वाली है। साथ ही साथ बात करेंगे कैसे इस वक्त मुकेश सहनी, जी हाँ, देश के सबसे बड़े जी हाँ चेहरा बन रहे दलित समुदाय के, इस पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे। राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा उत्तर प्रदेश में प्रवेश से पहले यात्रा में लाखों लोगों के जुड़ने की संकेत सामने आने लगे हैं। और साथ ही साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत होगी सलमान खान के जन्मदिन पर कौन-कौन से दिग्गजों ने की शिरकत और किसने दिखाई अपनी कितनी ताकत, दिखाएंगे विस्तार से। और साथ ही साथ बताएंगे कि लॉकर में गहना रखना अब आपके लिए महंगा पड़ सकता है। लॉकर में गहना को रखना या फिर ज्वेलरी को रखना आपके लिए महंगा क्यों पड़ेगा, इस पर भी विस्तार से नजर डालेंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त। जी हाँ, देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने बदल दिए हैं सब कुछ और ऐसे में देश को एक नया परिवर्तन का रास्ता दिखाने वाले नरेंद्र मोदी के सामने इस समय बड़ा, जी हाँ, एक संकट का पहाड़ गिरने वाला है, क्योंकि उनकी माता श्री का तबीयत खराब हो गया है। ऐसे में मिल रही रिपोर्ट और खबर के अनुसार उन्हें अस्पताल के अंदर भर्ती कराया गया है और जो उनकी प्रक्रिया है प्रतिक्रिया है डॉक्टरों की, वो लगातार डॉक्टरों के प्रयास के बावजूद भी उनकी कहीं ना कहीं एक उम्र हो चुकी है और ऐसे में उनकी जान जाने के ज़्यादा संकेत सामने आ रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के ऊपर एक पहाड़ जो है परिवार के साथ टूटने वाला है और परिवार का ये पहाड़ कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा उन्हें कोशिश जो है वो रुला सकता है। तो क्या नरेंद्र मोदी को आगे की चीज़ें होंगी, उस पर भी हम विस्तार से नज़र डालेंगे। बने रहिएगा आप हमारे साथ, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा।
बड़ी खबर आ रही है बिहार में। बिहार में आज नगर पंचायतों के चुनाव के लेकर के आखिरी वोट डाली गई और कल फैसला आने वाला है। ऐसे में कल फैसला जब सुनाया जाएगा तो सबकी निगाहें इस पर बात पर टिकी हुई है। दूसरे चरण के मतदान बीत जाने के बाद में अब सबकी निगाहें इस बात पर टिकी हुई है कि अगला अब क्या कुछ होगा और कैसे इसे बदलने का प्रयास होगा। देश में दूसरी बार ऐसा हुआ जब बिहार के नगर पंचायतों के चुनाव में चुनाव को रद्द किया गया था और अब जब नीतीश कुमार की सरकार ने दो, दो चरणों में 18 और 28 दिसंबर को चुनाव का वोटिंग कराया तो सब कोई चौके के चौके रह गए। ऐसे में आप भी इस बात से चौंक सकते हैं, लेकिन अब नया मेयर, नया चेयरमैन और आपको नए लोग मिलने वाले हैं जो देश के विकास के लिए अपना महत्वपूर्ण योगदान निभा सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनके द्वारा लूट घसूट का मामला भी सामने आएगा। ऐसे में आपको क्या लगता है, नेताओं को जितना खर्च वह चुनाव में करते हैं, क्या उससे ज़्यादा वो इनकम नहीं करते क्या? बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है तेजस्वी यादव को लेकर के। बिहार में तेजस्वी यादव का जलवा जारी है और ऐसे में तेजस्वी यादव के लिए कुछ लोग तो ये भी कहते नजर आ रहे हैं कि बिहार के सबसे बड़े युवा चेहरा के साथ साथ तेजस्वी यादव के लिए कई अन्य चीज़ें और द्वार खुल गई हैं। जैसे नीतीश कुमार अगर अब फिर से पलटी मारते हैं तो तेजस्वी यादव के पास वह शक्ति और वह ताकत होगा जिस ताकत और शक्ति के साथ वह एक बड़ा प्रदर्शन कर सकते हैं। लेकिन अगर नीतीश कुमार को पलटी मारने से पहले वह सरकार अपना कायम करते हैं तो इस पर भी लोगों की निगाहें रहेगी। आपको भी बताएंगे कि किस तरीके से सरकार बनाने का कोशिश किया जा रहा है। लेकिन उससे पहले हमारे इस वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपको लगता है कि बिहार में तेजस्वी यादव को सीएम पद की कुर्सी अब दे देनी चाहिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इस्तीफा देना चाहिए, तो आप इस वीडियो पर 5000 से ज़्यादा लाइक करके अपना समर्थन दर्ज करना ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए ताकि हम आपको कुछ बड़ी जानकारी जो अभी आपको जानना बेहद ज़रूरी है वो आपको बता सकेंगे। बड़ी खबर, कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बिहार समेत देश के विभिन्न हिस्सों में अस्पतालों के अंदर पेशेंटों के आने की संख्या बढ़ने लगी है। ऐसे में लोगों से ये अपील किया जा रहा है कि वह घरों में बने रहें। घरों में बने रहने के साथ साथ अपने आप की सुरक्षा इन सभी चीज़ों से कर सकते हैं, अन्यथा आपको भारी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि कोरोना अपने पीक पर है, यानी अपने रफ्तार पर है और ऐसे में कोरोना के बढ़ते मामले आपके लिए सरदर्द बन सकते हैं। कोरोना लगातार एक बार फिर से सुर्खियों में है। कोरोना के बढ़ते मामले लोगों को परेशान कर रहे हैं और इन्हीं सभी कारणों से अभी जो है वो चीज़ें बदल रही हैं, जिससे आपको ये बताते हुए बड़ी ही जी हाँ अचंभित वाली बातें हैं कि जब बिहार से तमाम अनेक जगहों पर कोरोना फैल रहा है तो इसे नियंत्रण में लाने के लिए सरकार लॉकडाउन जैसे बड़े निर्णयों को लेते वक्त जो है संकोच नहीं करेगी। इस चीज़ों को लागू तुरंत किया जा सकता है। बड़ी खबर।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है सुशील कुमार मोदी को लेकर के। बिहार के मुख्यमंत्री, पूर्व डिप्टी सीएम जो है वो तेजस्वी यादव के अस्तित्व पर सवाल खड़े करने लगे हैं। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव झूठ बोलते हैं और ऐसे में उनकी पूरी की पूरी कहानी झूठ पर टिकी हुई है। ऐसे में आप झूठा वादा कर कितने दिनों तक लोगों को बरगला सकते हैं। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि ये सरकार जो है वो झूठा वादा कर रही है, झूठे बातें कह रही है। अगर सरकार को इतनी ही सफाई के साथ नीतीश कुमार चला रहे थे तो फिर क्यों उन्हें भागना पड़ा? आखिर नीतीश कुमार को किन बातों का डर था? महागठबंधन में पहले भी थे और आज भी हैं, लेकिन पहले वो महागठबंधन को छोड़ करके क्यों भागे और आज महागठबंधन में रहने का कारण क्या है, उन्हें तो जनता के सामने बताना चाहिए। और मैं तो ये भी चाहता हूं कि तेजस्वी यादव को वो मुख्यमंत्री बना दें, क्योंकि तेजस्वी यादव की जनता जो नहीं जानती है उन चीज़ों को भी जनता जान जाए और वह कितना विकास करते हैं इस बारे में जनता अवगत हो जाए, ताकि आने वाले वक्त में चुनाव में आसानी हो। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। हमने आपको कल भी सूचना दी थी कि सोने की कीमत में एकाएक गिरावट दर्ज की जा रही है, जो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। और आप अगर सोने की खरीदारी करना चाहते हैं तो आपके लिए एक बेहतर मौका भी है। दोस्तों, अगर आप सोने की खरीदारी करना चाहते हैं तो ये महीना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि हिंदू रीति रिवाज के अनुसार खरमास में कुछ चीज़ें नहीं खरीदी जाती। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त योगी आदित्यनाथ को लेकर के। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ की मुश्किलें इस वक्त बढ़ाने लगे हैं अखिलेश यादव। अखिलेश यादव किस तरीके से मुश्किलें बढ़ा रहे हैं आपको बताते हैं। भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होकर के लोगों ने एक बड़ा प्रमाण दिया है। ऐसे में इस यात्रा को लेकर के कुछ बड़ी खबरें भी सामने आ रही है। इस यात्रा को कुछ गलत तरीकों से पेश किया जा रहा है तो कुछ लोग इसे सही तरीके से पेश कर इसमें यात्रा में लोगों को जोड़ने की पूरी प्रयास कर रहे हैं। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा शुरू होने वाली है और यह यात्रा उत्तर प्रदेश में जब प्रवेश करेगी तो यहाँ पर अखिलेश यादव अपना संपूर्ण समर्थन दे करके इस यात्रा को और सफलता प्राप्त करवा सकते हैं। माना जा रहा है कि विपक्ष को इस यात्रा से काफ़ी फायदा हो रहा है। विपक्ष इस यात्रा में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में राहुल गांधी का जो एक और वोट है, जो जनता उन्हें भूल चुकी है या उनके विचारों को नहीं समझ पा रही है, उसे भी समझाना, उसे भी बताना और उसे भी ये कह करके बताना कि हम कितना बेहतर चीज़ें देने जा रहे हैं, इसके बारे में वो बता सकते हैं। तो आपको इस पर क्या लगता है हमें कमेंट में लिख करके ज़रूर बताइएगा कि आप भारत जोड़ो यात्रा और राहुल गांधी की रणनीति, राहुल गांधी की तमाम दिनचर्या और राहुल गांधी से जुड़ी हुई अपडेट्स जब आप पाते हैं या फिर राहुल गांधी को एक कैसे नेता के तौर पर आप देखते हैं, अपना एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट लिख करके ज़रूर बताइएगा कि राहुल गांधी कैसे नेता हैं और क्या राहुल गांधी सचमुच इस देश के विकास कर सकते हैं प्रधानमंत्री की कुर्सी संभालते हुए।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही, चिराग पासवान ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की है और इस दौरान गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार में बिगड़ी व्यवस्थाओं के ऊपर सवाल भी किया है। माना जा रहा है कि ऐसे में गृह मंत्री अमित शाह से चिराग पासवान की मुलाकात पर लोगों की निगाहें थी और इस मुलाकात के बाद में उन्हें केंद्रीय मंत्रिमंडल के अंदर भी जगह दी जा सकती है, क्योंकि नरेंद्र मोदी के केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है और ऐसे में नरेंद्र मोदी के मंत्रिमंडल के विस्तार के अंदर चिराग पासवान के लिए भी कुछ स्पेशल और रिजर्व सीट रखी गई है, जिन सीटों को दिया जा सकता है। तो सबकी निगाहें इस बात पर टिकी हुई है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल के अंदर चिराग पासवान को कौन सा केंद्र अपना हाथ और बाह थमाएगा और किस तरीके से उन्हें आगे बढ़ाएगा। बने रहिए आप हमारे साथ, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Itt news के लिए दीपक।